तो फिर ये है मेरे पास samsung galaxy z fold 4 and मैं आज इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। कैसी स्पेसिफिकेशन रहने वाली है सारी चीज़ इन टोटल मैंने आज इस वीडियो में बताऊंगा। कैसी चीज़ रहने वाली है, कैसा कैमरा है, कैसी डिस्प्ले देखने को मिलती है, कैसा फ़ोन है, सारी चीज़ बताऊंगा, डिज़ाइन कैसे देखने को मिलता है, सारी चीज़ें इन टोटल इस वीडियो में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फिर ये samsung का बॉक्स जो कि कुछ इस तरह का आपको बॉक्स देखने को मिल जाता है। साइड लुक वाइज कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलता है। बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं तो बॉक्स के अंदर सबसे पहले आपको स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। एंड ये कुछ क्विक स्टार्ट गाइड देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर में से आपको type C to type C cable देखने को मिल जाता है। इंजेक्ट पिन आपको भी देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरह का आपको फ़ोन देखने को मिलता है जो कि इसका वेट है 254 ग्राम्स। एंड प्रोटेक्शन के बारे में बात करें तो गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। ग्राफिक्स के मामले में आपको एड्रीनो 730 देखने को मिलता है, जो कि प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 देखने को मिलता है, जो कि 8 कोर देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो 4400 एम एच तक की आपको बैटरी मिल जाती है। स्क्रीन साइज़ की बात करें तो 7.6 इंच की आपको डिस्प्ले मिलती है। बेजल लेस डिस्प्ले है एंड इसमें आपको पंच होल स्टाइलिंग में डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि इस स्मार्टफोन में आपको एंड्रॉयड 12 का सपोर्ट देखने को मिलता है। samsung वन यूआई आपको देखने को मिल जाता है। एंड हाँ, डुअल सिम का सपोर्ट देखने को मिलता है।
है।
डॉल्बी एटमॉस स्पीकर्स आपको देखने को मिलते हैं। यूएसबी टाइप सी का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। 5G स्मार्टफोन है एंड 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है। सेकेंडरी कैमरा आपको 12 मेगापिक्सल का एंड थर्ड कैमरा आपको 10 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में आपको फ़ोटो क्लिक करके आपको दे सकते हैं। यानी कि अगर आपको फ़ोटो या वीडियो क्लिक करना है तो आप काफ़ी आसान तरीके से अच्छी क्वालिटी में आप ले सकते हो।
एंड ये थी Samsung Galaxy Z Fold 4 की स्पेसिफिकेशन एंड अनबॉक्सिंग।
Unboxing and I hope so क्या चाहिए ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.